नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम डिसकस करेंगे कि लुबिमोइस्ट आई ज्रॉप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, लुबिमोइस्ट आई ज्रॉप को आँखों में कैसे डालना चाहिए और लुबिमोइस्ट आई ज्रॉप की वज़से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि लुबिमोइस्ट आई ज्रॉप को आँखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखन में सुखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए Lubymoist Eye Drop का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा आखों में कोई चोट लगने पर या आखों में कोई infection होने पर भी डॉक्तर Lubymoist Eye Drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं क्योंकि Lubymoist Eye Drop आखों में जलन और खुझली होने से बचाव करती है और आखों में नमी को बनाए रखती है। Lubymoist Eye Drop में artificial आसू होते हैं जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में infection को होने से रोकते हैं। आखों की लेसिक सर्जरी या क्याटराक्ट सर्जरी होने के बाद भी डॉक्तर आखों में सुखापन और इन्फेक्शन को रोकने के लिए लुबिमोईस्ट आई ड्रॉप को डालने की सला दे सकते हैं. आखों में सुखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किरकिरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़ने या कंप्यूटर पर काम करने में परेशानी होना, आखों में या आखों के आसपास चिपचिपे म्युकस का जमाफ होना आधी लक्षण आखों में सूखापन होने पर हो सकती हैं। साइड इफेक्स की बात करे तो वैसे तो लुबिमोइस्ट आई जॉप की वज़ा से अभी तक कोई साइड इफेक्स नोटिस नहीं किये गए हैं। लेकिन लुबिमोइस्ट आई जॉप को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है। यदि किसी व्यक्ति को Lubimoist Eye Drop को आखों में डालने के बाद आखों में जलन, खुजली और आखों में लालपन की समस्या ज्यादा होती है या लगातार बनी रहती है, तो ऐसी स्थिती में आपको डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए, क्योंकि आपका डॉक्तर Lubimoist Eye Drop को बंद क Lubimoist Eye Drop को दिन में दो से लेकर तीन बार आखों में डालने की सलाह देते हैं, लेकिन Lubimoist Eye Drop की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको Lubimoist Eye Drop को आखों में डालने से पहले डॉक्तर से परामर्ष ल तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, अब हम डिसकस करेंगे कि Lubimoist Eye Drop को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, Lubimoist Eye Drop को आखों में डालने के बाद Lubimoist Eye Drop के ढखकन को तुरंत ही बंद कर देना चाहिए, और Lubimoist Eye Drop की बोतल की चोच को कभी भी उंगली या हाथ से नहीं चुना चाहिए, क्योंकि ऐसा करने की वज़ा से आखों में इंफेक्शन हो सकता है, Lubimoist Eye Drop की बोतल को एक बार खोल लेने के बाद Lubimoist Eye Drop की उस बोतल को एक महीने के अंदर उप्योग कर लेना चाहिए, और एक महीने से ज्यादा पुरानी खुली हुई Lubimoist Eye Drop को आखों में नहीं डालना चाहिए, Lubimoist Eye Drop प्रेगनेंट महीलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुँचाती है, और स्तनपान करा रही महीलाओं के लिए भी Lubimoist Eye Drop का उप्योग करना सुरक्षित है, इसलिए जरूरत पढ़ने पर डॉक्तर प्रेगनेंट महीलाओं और स्तनपान कर रही महीलाओं को Lubimoist Eye Drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं, वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका Lubimoist Eye Drop से संबंधित कोई प्र